शाम्जी की सैनी जी को माला पहना करके उल्गा स्वादर करें दिनेश शामाजी आयद खवादी माला पहना करें उल्गा स्वादर करें अबी सी परीमिने बोड़ बोड़ दन्यवार अभी हमारे जो शिव गैप पशके नहीं जे लिए गजिए वेख मेरे फुनका पक्रे पहली बार किसी पोल्डिकल मंच से पोल्ड है हाद इस प्राइब खुझा जो फ़िए किसी त्राइब तो भी बॉच्चा मेरे जिसर पुचा कि अबी हमारी राष्ट्य पाषा झोषित नहीं हुए करते हैं बहुत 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 आध्यों का अंजित्रावधी पपड़ी पहला का सुअखत परिए पर आप आर्यों से शबाला करेंगे जो नाए होगान करें यह sebelum्ट उसला वचितरो टेकिनो एत पढ़ाएथ लूत पोबे सबस्टार終這種 एकिनो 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 टेक टोल कि यो एकिनो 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 प्रफुपाथिती गंगा संपर्ची जो विश्व के सबसे बड़े इंदों के सांस्ग्रिफिक संगटन आरेशेस के संपर्थ प्रमुख है दनाजय सिंग जी जिनों ने अभी-अभी आपने बहुत अच्छे विजारे आपको रखे जो सहकारिता प्रपोस्त के प्रमुख है गीपक कंसल जी जिनों ने प्यायर लेंड के तौर पर वन अच्छा काम समचे नाइले में याचिकात आखिर करके किया है एसन्त्यागी जी आयोजग पुण सिंग पाती जी हमारे देवसिना के पुरुज मुशन सहिली जी अन्य सभी उपस्तित बहेंदों आयो और नित्रोड़ आज रविवार का दिन है और वैसे तो परिवार के साथ छुट्टी मनाने ये देर से उठने वादा दिन और इस समय में भी अगर कोई धर्मकी चिंता करने के लिए एक अदर आया है तो उसके लिए शुरेट चवान के दिल्ली से चलते रहा है आपने दो कहा कि सभागार में थोड़े से थूरी सी ही खुर्चा खा दी है मैं कहता हूं कि अगर जागने के लिए एक भी हिंदू तयार है तो सुरेट चवान के दुनिया के किसी भी कोणे में उसके पाद जाने के लिए आपको इतनी बड़ी संक्षा में प्रभु भलोग बैठे हुए आज के इस कारकम को यहां आने के पहले क्योंकि थोड़ी दिन पहले आया था तो आज क्या भीषे रखे इस पर मैं सोच रहा है तो मैं ने सोचा कैक करदी कि ही कि हिंदू जागरनंत संवेददम कहा है हैं तो इसका मितलब है लो के जागरत करने जाना है तो कों ही हिंदू हो अगर हम ज़संक्या के आदार पर कहें तो खेंनी के लिए तो हम 1-1% में हैं थे समय करोड़ें लेकिन क्या केवल जदम से हिंदू हिंको हिंको माने किए तो आगर कोई इसाई बन जाता है तो इसाई बनने के पहले उसके जो आराद्य थे कोई पुस्ने नाम थे श्री कृष्टर यहां जिसको भी मानता था यह भले ही नास्तिक था लेकित उसके आराद्य यहां थे लेकिन जैसे हI वो इसाई बन जाता है तो उसका सबसे पुंद्रा के प्रफि उसको हरिगोर के पृति कि उसको mobilize हिद्दान के धर्विकितानों के पुन्य वाऊ नहीं रहेता मुण्य वाऊ कर चलुऊन था कि उसकी पुण्य भूई हो जा थी इंढे खैपको शीर्व मुसिमल्मान चाथा और कि उसकीने भूई मपणामदिना था फिर उसको लखता है इजा एज MODE जोर से बान लगना प्रुट निस्ता बदल जाती है उसकी पुन्ने भूमी बदल जाती है और वो पुन्ने भूमी को मानने लगता हो दा और इसके घर बनाएका तो उसका मुझा किदर मक्या मादिना के तरफ जोगे गा इसवर को मांने के लिए तो मुझा मादिना के तरफ पर आपको हलाल सर्टिफिकेशन का दूर चलगा ही दूस्तान में ऐसे ऐसे आपर्डों नो रहे कि जिको कहा जाता है कि हलाल कि उन्डी भूमी की संक्तटना बदलती है तो राश्तना खंजोर होती है और आपको फिर पाकिस्तान अपना लगने लगता है यह दूस्तान पर लगता है यह हमारे चिंता का भी से अब किसी में हम कहते हैं कि बुण्य भूब हुई से दुस्तार को मानने वाला अब दुनिया में कुछ उधार देजिए इंडोनेशय हम सब को पता है इंडोनेशया भी वैसे धार्मिक आधार पर मजभ्यादार इसलामिक हो गया है लेकिन वहां पर आज भी जो करंशी है दो थे उस पर माता दक्ष्वी की वहां पर आज वी वहां की एलाइस का नाम करूड है वहां पर रामायन उनका धार्मिक ग्रंथ है उनके घरों में रामायन की पूटा हो दिये उन्होंने पूजापती बतली लेकिन अपने पुर्वर्ज नहीं बतले दुरुआगे से हिंदुस्तान के मुसल्मानों ने अपने पुर्वर्ज भी बतल दिये और इस पर हमारे लिए अभी ही चेतारिक को उन्हें जैंजी इस वफर में मनाएं गए और उन्होंने इस सोय हुए समाज को अपना पौरुष्यक हो चुके समाज को अपना परिचे पैजान्थ हो चुके समाज को जो कि भिटब गया था उसका पुरुषाद उसके अंदर का काम भी समुत हो क्या था क्योंकि उन दिनों आये हुए विचारों ने कहा कि अरे तुमको करण क्या है कुछ नहीं है निराशा का महौल था बहुत दके विचान से लेकर अन्य विचारों का फ्रम पहला हुआ था और अपने आपको कोई हिंदू कहने के लिए बचा हुए लेकिन 2530 सुह रखा और उन्हें कहा कि तुमको इस्वर को धूड़ने के लिए आख बंकर करके कई किरा पाड़ी ओने जाकर बैटने क्या हो सकता नहीं तुमको अपने से को ताब रेकर लंबे उकवास प्राद लेने वादे उकवास करने क्या हो सकता नहीं तुमको किसी विदैशी और हर हिंदू इसवर बन सकता है हमारी जो यात्रा है वो जो इसवर तत्व है लिदू के अंदर है उस तत्व से इसवर पर बनने तक ही हो सकती है अदुएत का सितान दिया पूरा हिंदू समाब्ट हो चुका था लेकिन यवास कर आचारे की खेरव से निगले देश में चा तो काले कोई सोच रहा है कि हम शुच्वा रहे है इसलिए हम विड़ जाएंगे तो इसकी चिंता करने की ज़रोद नहीं है हम यह सच है कि हम जहां जहां घटे हैं वहां वहां को एंदेश तूड़ा है हम को घटना मंजुद नहीं है लेकिन हम जाब सकते हैं हम भाई हर्याना तो इसलिए भी जाना जाता है कि यहाँ पर महा भारत का युद्ध हुआ तो कवरों कितने थे, कितने थे संख्या में कवरों, और पांडव कितने थे, संख्या में तो कम थे ना, लेकिन कवरों सो थे, पांडव पाज थे, इसके उपरान भी, विजय किसकी हुई, किसकी हुई, किसकी हुई, क्यूंके क्यूं, क्यूंके योगेश्वर उनके साथ था, सत्य उनके साथ था आज क्यमत लड़ाई में भलेही संख्या में हिंदू निखने में जादा हो लेकिन लड़ने वाला हिंदू तो पांड़ों जैसा संख्या में कम है यही सत्य है लेकिन यही सत्य है कि जो जिरातन हिंदू धर्म not का ज्यान द litigation इसका सत्य किसके पास है आज पांडा उर्पी कम संथ्या में बच्छे हुए हिंदू के पास है और इसलिए कवरों बले हितने अबरने कादा बल रहे हो लेकिन मैं दावा करता हूं इस बढ़ांग मुझी से कि बीजाए हिंदू की ही होगी अब होगी कैसे तो उसका उत्तर इस नाम में दीसरा शब्द है और वह संवेलन संवेलन ही क्यों कहा गया है हमारे शब्दों में बहुत सामद है हमारे एक-एक सब्द में मतलब हमारी जो संस्क्रिंट भाषा है संस्क्रिंट से निकली हुई जो भाषा है उनके पास शब्दों का इतना सामलत है कि एक एक शब्द उसको पूरा विष्टेशित करता है। यह संब्दन है, मतलब मिलन है, अब मिलन किसका करना है? पहले मैंने कहा हुआ हिंदू को है? उसको पहचानना है। व Window को एक खritशानन को जगाना है, मतलब जागरत करना है, और जागरत करने के इस विए संब्दन करना है, तो पूरा पिसका करना है दिख रहे हिंदू का संब्दन यहीं सिरुब की सब से बड़ी है्वसक्ता है। और इसलिए कहा जाता है कि संद्र शक्ती करिए वे जो संत्रडीथ राच रहाई सकता है देवा क्या इतने कि लोगतन्त्र का मतलब ही तो यहिए जो संत्रड एस उसकी संत्रा है आप अगर विखन Jupiter तो संख्ञा में कितने भी हो तो आपकी संत्र नहीं गहीं लेकिन डेमोक्रासी के लोग कंत्र के कुछ फाइबे है तो लोग कंत्र के कई नुकसान भी क्या नुकसान है नुकसान यह है कि यहाँ पर सर गिने जाते हैं सर के अंदर क्या है वो नहीं गिना जाता है यहाँ पर नंबर गिने जाते हैं मतलब संख्या की नहीं जाती है लेकि तो यहां पर क्वालिटि का पाठर नहीं है कॉंटिटी का मैटर है और इसलिए लोग कत्र में सम्ताप के पास रहे इसके लिए आपको कॉंटिटी भी ज़रूरी है और इस सकीस पामले में हम बिछड रहे हैं और इस जागरन में ये भी समझाना जरूरी है कि सच्छा में कितना लिए मैं जब ऐसा कह रहा हूं तो उसके समंधित आखड़े क्या आज समंधित कुछ आखड़े में हैं दो आखड़े बगारा पहला आखड़ा है दो हजर ग्यारा की जटकन्ना हुई उसमें पुरुशों के मुकामले महिलाओं ने छे सक लाग और महिलाओं ने ज्यादा शादी की अब जो के इना मैं गईए गईच्टने जहरोपार प्रस्त दिख्या है फिर रख्स 06000,00 की शादि आप पुरुशों से जढ़ा हुई तो बोल्ष और महिला के इसमें होती हैं तो भी 600000,00 महिलाओं की शादि ज़ादा कैसे होगी इसका मतलब एक पुरुश में एक से ज़ बचा हुआ दूसरा मुसल्मान हे लिए गैर मुसल्मान महिला की दरूरत बड़ी और एक दशक में वो आकड़ा कितना है 66 लाक मतलब प्रतिवर्ष कितना हो गया दस वर्षों में 66 का मतलब कितना हो गया है एक वर्ष में छे लाक छे लाक का एक वर्ष में तो महिने का कितना हो गया है पचास हजार हिद्दूओं की लड़कियों को लाना मुस्तमान की अशक्ता हो गया है अ यहीं तो लव्जाद है मतलब आपने ऐसी मेवस्ता क्रियाट की गई है कि उससे लव जाद उसको करना ही पड़ेगा और हमारी बैटी को रहें जाए गातवितों विवहां कर पाएगा उन इसके लिए करना क्या पड़ेगा जीषको रोगना है तो करना क्या पड़ेगा है पुरुष को एक ही पत्नी करने का काणूनी देश में लाना पड़ेगा पहूर वहावत्त है और इसले यह चार-चार वीभीयों की चुटे इसको बंद करने के लिए यह काणूनाय हमारी इमीज में प्यायल मैंती बढ़े हुए तो आपको इसमें भी प्यायल लगाई है कि हिंदुस्तान के नया विवस्ताने अब तक सबसे ज्यादा हम तक सबसे ज्यादा जो किसी के निजी कानूने में हस्तक्षब किया हुआ है तो हिंदुस्तान में बहु विवाब अदरी को बन किया जाए और इसकी मान हम यहां की राते सर्कार से निजी के नेता ही और वह स्वयम लिद्दुवादी मिशारों के हैं तो आपके सरकार से शुरू करती है तो केत्र सरकार को हम पहुचाए तो पहली मां इस चागरन में इस समयलन में क्या होनी चाहिए जो मैंने आपके सामने लखी दूसरे दूसरा चोकान वादा करा है हम संख्या में तो 80 प्रतिशन दूसरे साड़े आठारा प्रतिशन लेकिन आप चांता है असी प्रतिशन दूसरे और अठारा सब्सक्राइब वाले के पैदा होने वाले बच्चों का अनुपाद क्या है तो जंदना तो हलोर 21 की बले नहीं में हो लेकिन जो एकोनामिकल सर्वे होता है वो साड़े अप्रेट करता है और भारत सरकार के इकोनामिकल सर्वे के पता रहे है कि जब सो बच्चे पहला होते है भृतिवित अड़सट गर अप्रप्जिमेंट लोग पैदा होते हैं बच्चे पैदा होते हैं लड़का दर्की दिए लेकिन उसने जो सो का अकड़ा है उस सो में 48 बच्चे मुसल्मान है मतलब साड़ी आटरा परसेंट के अगर हम इतना जादा पिशट रहे हैं तो प्रतित इनके 68,000 बच्चे पिशट रहे हैं सुचे यह लड़ाई अब तो घंटों मिल्टों पर आ लगी है वर्षों पर और दस वर्षों की यह मैंना पर नहीं है यह हमारे सामने तो आकड़े पर प्रस्तुन के जाते हैं कि मु तो आज भी वह हिंदों सब बहुत जादा है कि किसी भी कमिदिकी को अपना अस्तित्वा समाज में जीवित रखना है तो उसको 2.6 करना पड़ता है तभी वह कमिदिकी कुछ समाज में जीवित रह सकती है ने तो आज कई जातिये समुहां या कमिदिकी विश्व से समाथ हो चुकी है जपान माइनस में है जपान की जो ग्रोथ है वो माइनस में है निगेटिव यह लोग पे भी कई देशों में एक पर आच कि इसलिए उनको भुषबाइटियों को जगा देनी करती है आज दिंदों का पुरूथ क्या था होना चाहिए 2.4 से लेके 2.6 लेकिन आज हम आज चुके 1.9 सिर्फ 1.9 दो से विकाम और मुसल्मानों का कितना है इसलिए आपको पत्तर मारने वालों में जो युवा दिखेंगे वो हिंदों के नहीं दिखेंगे क्योंके हिंदु बजी राम दूमी की शोबा यात्रा चाल रही है उपर से किसी हिंदु के बच्चे ने खिड़की खोलते है अगर मीचे देखा तो माबाब कहते हैं क्यों एक ही पैदा करें रहता है तो उसको इतना संच्रोय रखते है लगता है कि यह चला जाएगा तो क् उनके बाद उसको शोबा यात्रा देवनी तक नहीं देए और इसले यह तो जन्द संख्या काड़ू पात है वो इतना विशव स्किती पर गया हुआ है कि इसकी चिंदा हमने करनी चाहिए और इसले दूसरा प्रस्ताव मैं यहां पर रखता हूं ओ प्रस्ताव है हम दो हमा बच्यों कि इसका समर्द सभी ने करना चाहिए अब जब मैं कहता हूं कि यह मां तो बहुत जो बहुत बच्चे तो आला की देन है कि बच्चे तो अल्दा की देंग और फिर इस मान को मजभी या मुस्तमानों के विरों तो बताए जाता है तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ इसलाम के दुर्ष्टिमों से समसे महतुपूर्ण देश कुन सायाच का देश उनके लिए तूर्की पाकिस्तान नहीं व कुन से महतुपूर्ण देश मानते हैं तूर्की तूर्क का खलिपा और दूसरा विचार मानते हैं सौधियारिविया तो तूर्की ने इसलामिक देशों में सबसे पहले जंद संख्या देश का कानून ला सकता है तो हिंदुस्तान को लाना चाहिए कि नहीं हमारे से ही आकड़े में बता को हिंदुस्तान का विवाजल हुआ पाकिस्तान मना तो उस पाकिस्तान के जाने वाले मुसल्मानों की संख्या की ग्रोथ इसले 75 वर्षों में कितनी हुई चार गुना मतलब जितने मुसल्मान पाकिस्तान मना सब थे और संख्या में कितने बड़े चार लेकिन हिंदुस्तान में जितने मुसलमान थे वह कितने बड़े दस उनाव तो यह नाचरल लगती है आपको क्या यह नाचरल परोथ है कि इसके पीछे कुछ फूर गेम है कुछ तो नारा क्या है लड़ के लिया पाकिस्तान और हसके लेंगे तो आप देगे क्या है आप जर के लिया पाकिस्तान और हस के लेंगे हितुस्तान केड़े वालों को हितुस्तान देगे आप नहीं तो सेटानिस में भी कह रहें लेकिन रोख पाएं नहीं क्यूंकि यह आपके हाथ में नहीं है यह आपकी जनसंख्या के ताकट पर है कश्मीर को भी आप देना नहीं चाहते थे लेकिन कश्मीर आपार हाथ से गया था ना अगर मोझी आवीं चाहा नहीं आते है तो कश्मिरा आपस आने की संभावना वनती थी खालिये आज आया प्रियाना का मैं जहाबर खड़ा हूं यहां से मेवाद कितना है 20 कि मेवाद की क्या हादा मेवाद हिंदुस्तान का काणून चलता है यह मेवाद हमारी पूदिक चाप आती है अगर मैं अभी मेवाद में जाना है तो सबसे पेड़ कोण रुखेगा मुसल्मान नहीं कोण रुखेगा 20 कि क्यों वो कहें जो समयदन सिल्षित्र है मुझे समझ नहीं आता हिंदुस्तान के साड़े समयदन सिल्षित्र जहां पर मुसल्मान ज्यादा है वही ह्यून्य और इसल्शकया कानुम दाना चाहिए यह कानुम लाने के लिए क्या होनाूँ डेमोकरासी की माँ कि Probably जनता निमाना चाहिए तुम्हें आपके जानकारी के लिए बताओं हमने 2017 के 15 नवंबर को इस काणू की पहली बाल मांद की 18 फरवरी को जम्मु कश्पीर से यात्रा शुरू की उत्तर पूर्व और दक्षिन भारत करते हुए हम कन्या कुमारी गए और हम वापसी में कन्या कुमारे से दक्षिन पच्छिन मद्ध भारत करते हुए 22 अप्रिल 2018 को राम लिला मैलान पर पहुँचे हमने कहा कि हम सरकार के सामने इस काणू की मांग रखने के लिए कुछता मंगा रखेगे यह जन्ता की मांगे दिखावेंगे और इसलिए कितना अकड़ा हो तो हमने सोचा कि भारतिय जन्ताव पार्ति में अपनी मेंबर्शिप की थी मिस्कॉल से पता है ना उसका अकड़ा कितना था दस करोड़ हमने कहा कि इस देश में कानून के लिए अभितब कभी भी नहीं इतना बड़ा अकड़ा हुआ होगा तो जन्ध संख्या कि इतना बड़ा अकड़ा हमने एकतर किया है अब दस करोड़ के लिए कितने बचे है थोड़े से बचे है तो इसले पॉपुलेशन कंट्रोल डाट वर्व की साइट पर जाए वहाँ पर अपना फॉर्म बढ़िए क्लिक करिए आपका ओट पहुंचाएगा नहीं तो मिस्क अब जानते हैं और इसमें किवल बाजमा के सांसर नहीं है मुष्मिक छोड़के सारे ददों के सांसर नहीं पूरी मंता बादर्वी के ददों के भी है और आज सुदर्शंद के कैमेरे पर जैक्रन कानूं का समर्था करने वाले सांसर रूपी संक्या है तीन सो अड़ीस ती कि इसी कानून को जात को ने सरकार मतलब को मत्रे मंतल के लिए कि अठारा के मिनेट और राज्या मंतल किया हुआ है यह इस कामक की ताकर पासे जाना राचों ने आपने यहां पर इसको अंसदा अलादो किया है कि अब आपको किया चाहिए का दॉट को सिसे सब्सक्राइब करते हैं कि इस देश में हम दो हमारे तो संके दो ये इसको देश में म्यांक रहनोना चाहिए और इसलिए देखिए इसका विडियो हां हम अदर कैमेरा पना रहा है यह में तरह वजब गड़वालों का समझ दत्मूरी जी तक बेरुगा जिससे की पता चले की देश के जिस भी कौने में हम जाते हैं दोनों हाथ दाकर यो जन सब्सक्राइब और इसलिए हिंदु जन जागरत समझन और समझन से यह मांग यह मैंने आपके सामने रखी हिंदुस्तान हिंदू राष्ट बनना चाहिए आप वरना चाहिए मतलब यह नई है क्या ऐसा हमें करना यह जी इस हिंदू राष्ट को करना है अब खुशिद ने करना है किस तोटों जैसे किसी घावों के शरों के नाम अगर के तो में ने मैंने कभी दाबात नहीं कहां नाम भाना भाजमा था है बड्या दियाज कहता हूँ ने यह तो यह हम सो करोड़े हम 25- 25 क्रोड भी भी निखना सुनू करेंगे तो इनाम पहुच जाएगा यह हिंदु राष्ट तो है ही लेकिन घोशिक इसलिए भी करना है कि कई लोगों ने मज़ब के नाम पर पाकिस्तान लेने के बाद भी वो हिंदुस्तान पर अपने बाप का दावा ठोक रहे है इसलिए भी घोशिक करना है अभी मज़ब के नाम पर पाकिस्तान दे टिया दुबारा हिंदुस्तान का कोई तुपड़ा देंगे गया बोड़imon चूट होगा रव नहीं है कोई हिंदों का धार्मिक जो संस्ताइव स्कूल खोलती है तो उसका सिल्याबस वो तय नहीं कर सकती लेकिन मुसल्मान आपनी संस्ता खोलता है तो समिधान की धारा तीस उसको छोड़ देती है कि उसका सिल्याबस क्या हो वो पढ़ाए और उसले एक ही देश में कई विधान चड़ रहे हैं उन सब को अगर बदलना है तो यह देश हिंदू रास्ता खुशिक होना चाहिए और आशा करता हूं और आशा करता हूं कि हमारी देश की सरकार की समान को मानेगी और मेरा यह अक्मिश्वास मोजी जी तिहास बतल में आए हैं और मोजी जी आए